Hello hi good evening all. So welcome to your own channel market study. तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है इवनिंग रैप, और इवनिंग रैप में हम देखने जा रहे हैं कि nifty 50 और निफ्टी बैंक का जो है आज जो है किस तरीके से परफॉर्मेंस रहा है और इनके अगले जो लेवल है वो हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए क्विकली स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि हमारा जो यूट्यूब चैनल है वो जस्ट एक एजुकेशनल पर्पज से बनाया गया है। ये किसी भी स्टॉक को खरीदने या बेचने के लिए रिकमेंडेशन नहीं करता है। अगर आप किसी भी स्टॉक के प्रति इंटरेस्टेड है तो ज़रूर आपके फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट कीजिए। सो, सबसे पहले जो है हमारा ग्लोबल मार्केट में आज का जो है क्या चल रहा है एक्टिविटीज, तो सबसे पहले ये देख लेते हैं। तो अगर ग्लोबल मार्केट अगर आप देखते हैं तो बिल्कुल जो है आ, आपको जो है डाउ जोन्स जो है बिल्कुल फ्लैट यहाँ पर नजर आ रहा है, S and P five hundred भी यहाँ पर फ्लैट है और नस्डक में जो है थोड़ी बहुत तेजी जो है लगभग अराउंड वन परसेंट के समथिंग यहाँ पर दिखाई दे रही है। लेकिन ग्लोबल मार्केट जो है वो बिल्कुल यहाँ पर आपको रेड होते हुए दिखाई दे रहा है। तो डेफिनेटली यहाँ पे जो है कल के दिन जो है based on that global data हम यहाँ पर प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि हमारा जो कल के दिन जो है मार्केट, जो इंडियन मार्केट है उस पर भी आ, मिले जुले जो है क्यूज यहाँ पे दिखाई दे सकते हैं और डेफिनेटली ग्लोबल मार्केट का प्रेशर जो है कल के दिन जो है आपको मार्केट में दिखाई दे सकता है। साथ ही अगर यहाँ पे हम गिफ्ट निफ्टी देखें तो गिफ्ट निफ्टी जो है यहाँ पर 25,167 पर ट्रेड कर रहा है, जो कि ये इंडिकेशन दे रहा है कि अगर मार्केट में अगर यहाँ पर गिफ्ट निफ्टी की अगर जो क्लोजिंग है अगर वो गैप अगर प्लस में होती है तो then definitely यहाँ पर जो इंडियन मार्केट में जो nifty 50 का जो रहेगा वो एज अ गैप अप ओपनिंग जो है आप यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं। साथ ही आपको जो है अदर जो एशियन मार्केट्स है यहाँ पर आपको वीकनेस दिखाई दे रही है। साथ ही जो हैंगसेंग वाला जो मार्केट है उसमें जो है लगभग जो है बम्पर यहाँ पर गिरावट आपको देखने को मिल रही है, जो कि लगभग जो है दस परसेंट के समथिंग यहाँ पर गिर चुका है। और साथ ही जो है अदर जो मार्केट्स है यहाँ पर जो है आपको फ्लैट होते हुए, फ्लैट जो है कारोबार करते हुए नजर आ रहे हैं। सो चलिए क्विकली जो है अगर हम उसको यहाँ पर nifty 50 को अगर वीकली टाइम फ्रेम पर देखें तो वीकली टाइम फ्रेम पे आपको जो है यहाँ पर एक जो है एक माराबोजू कैंडल यहाँ पर डीप रेड बनाते हुए दिखाई दी है और एक ये छोटी सी एक हैमर कैंडल दिख रही है जो कि इसके जो है यहाँ से सपोर्ट लेवल से जो है बैक बाउंस करते हुए यहाँ पर नजर आ रही है। सो देखना ये इंटरेस्टिंग होगा क्या यहाँ पर जो है मार्केट जो है 25,000 का जो लेवल है उसको सस्टेन कर पाएगा या नहीं कर पाएगा। अगर 25,000 को अगर ये सस्टेन नहीं कर पाया then definitely आपको जो आने वाले जो लेवल्स है उसके लिए आपको रेडी होना है, जो कि लगभग आपके 24,600 के समथिंग जो प्रिडिक्शन है मार्केट का वहां तक आपको जो है आते हुए दिखाई दे सकते हैं, या फिर ये जो रेड लाइन वाला जो यहाँ पर सपोर्ट है यहाँ पर जो है मार्केट आपको आते हुए अपकमिंग डेज में भी आपको दिखाई दे सकता है। सो कल का दिन जो है काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है, देखने लायक यह रहेगा कि मार्केट का जो है झुकाव किस तरफ रहता है, या बियर्स की तरफ या फिर बुल की तरफ।
साथ ही अगर हम इसको डेली टाइम फ्रेम पे देखें तो डेली फ्रेम टाइम फ्रेम में आपको जो है चार्ट कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है nifty 50 का, जहाँ पर जो है कि ये ग्रीन कलर की जो है आज ही के दिन जो है कैंडल बनी है, जो कि एक बुलिश हरामी पैटर्न जो है यहाँ पर बना रही है। और बुलिश हरामी पैटर्न जब बनता है जब मार्केट में जो है गिरावट होती है और उसके बाद समवेयर कहीं पर अगर यहाँ पर बुलिश हरामी कैंडल बनती है तो यहाँ पर जो इंडिकेशन देता है अपसाइड जाने के लिए। तो there is a high possibility कि यहाँ से जो है as far as as far as the technical constant consult यहाँ से मार्केट जो है अपसाइड ही होना चाहिए। ये आपको जो है कैंडल स्टिक चार्ट पैटर्न यहाँ पर बता रहा है। बट इसके साथ ही आपको जो है 25,000 के लेवल जो है सस्टेन करना काफ़ी ज़रूरी है। तो देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगा कि कल के दिन मार्केट में क्या हो सकता है। साथ ही यहाँ पर लोगों के माइंड में जो है काफ़ी सारे क्वेश्चंस आ रहे होंगे, लाइक क्या निफ्टी ने अपना जो है बॉटम यहाँ पर लगा लिया है, क्या जो है मार्केट यहाँ से और नीचे जा सकता है जो कि लेवल हो सकता है 24,690 के समथिंग, या फिर जो है इस, इस मंथ में, इस वीक में, इस वीक में जो है यहाँ पर आरबीआई की तरफ से भी एक अनाउंसमेंट किया गया है कि इसकी जो मॉनेटरी पॉलिसी है उसके ऊपर यहाँ पर अपडेट आ सकती है। There might be some reduction और there is some addition in our tax rate. So यहाँ पर ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। अगर यह मार्केट के फेवर में रहा देन डेफिनेटली यहाँ से मार्केट को सपोर्ट मिलेगा अपसाइड जाने के लिए। अगर मार्केट की एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग नहीं रहा देन डेफिनेटली यहाँ पर आपको फिर से जो है आपको यहाँ पर बेरिशनेस जो है मार्केट में दिखाई देगा। साथ ही जो है अगर nifty 50 के भी अगर हम देखें तो nifty 50 वाला जो है वीकली टाइम फ्रेम में जो है इस चार्ट के अंदर फंसता हुआ नजर आ रहा है। और साथ ही जो है यहाँ पर भी जो है जिस तरीके से आपको पता है कि nifty 50 के लिए जो है हाई वेटेज वाला जो स्टॉक है वो है रिलायंस इंडस्ट्रीज। साथ ही जो यहाँ पर बैंकिंग स्टॉक में जो अगर देखोगे तो एच डी एफ सी बैंक जो है जो कि हाई वेटेज जो है निफ्टी बैंक के लिए रखता है। सो ये दोनों ऐसे, ऐसे हाथी है जो कि मार्केट का रुख कहीं पर भी पलट सकते हैं। सो यहाँ पर जो है ये काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगा कि एच डी एफ सी का परफॉर्मेंस किस तरीके से चल रहा है। और साथ ही अगर आप यहाँ पे देखते हो तो यहाँ पर भी जो है मार्केट ने काइंड ऑफ यहाँ पर एक रेड ही कैंडल यहाँ पर वीकली टाइम फ्रेम पे दिख रही है। सो ये, ये देखना इंटरेस्टिंग रहेगा कि डेली टाइम फ्रेम पे चार्ट कैसा दिख रहा है। सो चलिए क्विकली देखते हैं। सो अब डेली टाइम फ्रेम में अगर आप देखते हैं तो यहाँ पर भी जो है एक काइंड ऑफ बुलिश हरामी पैटर्न ही यहाँ पर बनते हुए दिखाई दे रहा है, जो कि ये इंडिकेशन दे रहा है कि यहाँ से जो है मार्केट में जो है फर्दर अपसाइड होना चाहिए। सो इसमें आज का जो ग्लोबल मार्केट है ये मॉर्निंग में देखना इंटरेस्टिंग रहेगा कि वो किस तरीके से क्लोज होता है। उसके बाद ही जो है हम हमारे यहाँ पर फाइनल जो है प्लानिंग मार्केट के प्रति कर सकते हैं कि मार्केट का रुख क्या रहने वाला है। साथ ही अगर आज के दिन एडवांस और डिक्लाइन की अगर हम बात करें तो there is a 2045 stock जो थे वो एडवांस कर रहे थे, वहीं पर जो है अराउंड जो है 470 स्टॉक का समथिंग जो है वो डिक्लाइन कर रहे थे। इसका मतलब ये है कि there is a four times five times five times जो है यहाँ पर बुल जो थे वो हैवी थे अगेंस्ट बियर्स। साथ ही जो है आज के अगर हम टॉप गेनर्स की बात करें तो यहाँ पर लीड कर रहा था ट्रेंट जो कि लगभग आठ परसेंट के समथिंग अप था। भारत इलेक्ट्रिकल्स में भी लगभग पाँच परसेंट के समथिंग आपको तेजी दिखाई दी। अडानी इंटरप्राइज जो है काफ़ी समय के बाद जो है यहाँ पर चार परसेंट की जो इसमें तेजी दिखाई दी है। साथ ही जो है अडानी पोर्ट और अडानी इंटरप्राइजेज में कल जो है काफ़ी गिरावट थी, जो सेम जो है आज के दिन जो है रिकवर कर होते हुए दिखाई दे रही है। वहीं जो है महिंद्रा एंड महिंद्रा जो है चार साढ़े तीन परसेंट के समथिंग यहाँ पर लीड कर रहा था। टॉप लूजर की अगर मैं बात करूँ तो टॉप लूजर में था एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस जो कि लगभग तीन परसेंट डाउन था। टाटा स्टील की अगर बात करें तो टू पॉइंट नाइन फोर मतलब लगभग तीन परसेंट। टाटा कंपनी जो है, टाइटन कंपनी सॉरी, ये जो है लगभग ढाई परसेंट के समथिंग डाउन थी। बजाज फिनसर्व जो है वो भी लगभग दो परसेंट के समथिंग डाउन था। जेएसडब्ल्यू स्टील में भी जो है थोड़ी बहुत जो है गिरावट यहाँ पर देखी गई। वहीं अगर हम एफआईआई और डीआई की डेटा बात डेटा की बात करें तो यहाँ पर जो है डीआई ने लगभग सात हज़ार करोड़ की जो है यहाँ पर बाइंग की है। वहीं पर आप देखोगे तो यहाँ पर अभी भी जो है एफआईआई की तरफ से जो है कंटिन्यूसली जो है सेलिंग ही हो रही है। सो ओवरऑल जो नेट जो मार्केट में दिखा है वहाँ पर वो पैसा आते हुए दिखा है जो कि समवेयर one two seven one crore के समथिंग मार्केट में जो है इंटर हुआ है। सो स्टॉक स्पेसिफिक आज की जो अपडेट है उसमें जो है I R I R F C है, जिसमें कि एक जो है बम्पर न्यूज़ है। और बम्पर न्यूज़ ये है कि I R F C जो है रेलवे को जो है लगभग 700 करोड़ का जो है यहाँ पर आ, जो है यहाँ पर फंड जो है वो एलोकेट कर रही है फॉर their development. सो जो कि जो है बॉम्बे जो है बॉम्बे कैनल वाला जो एक वाले प्रोजेक्ट के लिए जो है यहाँ पर डेवलपमेंट में सपोर्ट कर रही है। So there is a high possibility कि यहाँ से जिस तरीके से मार्केट ने जो है यहाँ पर करेक्शन शो किया है उसके बाद से यहाँ पर जो है स्टॉक जो है काफ़ी करेक्टेड हो चुका है और देर इज हाई पॉसिबिलिटी कि अगर यहाँ से जो है मार्केट में अगर अपसाइड रहती है देन डेफिनेटली जो स्टॉक है आपको जो है यहाँ से तेजी से जो है बम्पर जो है ऊपर आते हुए आपको दिखाई दे सकता है। और अगर इस इस मार्केट में अगर फर्दर गिरावट रही तो ये स्टॉक जो है आपको 135 के लेवल पर भी आते हुए दिखाई देगा। तो मेरे हिसाब से जो है इस लेवल पर भी अगर आप जो है स्टॉक की कुछ क्वांटिटी अगर खरीदते हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। साथ ही अगर मैं बात करूं यहाँ पर ओला इलेक्ट्रिक की, तो ओला इलेक्ट्रिक में भी जो है अपडेट है और जो अपडेट है वो बिल्कुल नेगेटिव है। तो देखना ये इंटरेस्टिंग रहेगा कि मार्केट जो है इसको किस तरीके से लेता है। सो न्यूज़ ये आ रही है कि यहाँ पे ministry of road transport and highway जो है यहाँ पर एक एक्सप्लेनेशन जो है ओला इलेक्ट्रिक से मांग सकते हैं, जो कि कंज्यूमर की जो है कंप्लेंट के बेस पर है, जहाँ पर जो है कंपनी जो है जो रोड के जो नियम कानून जो होते हैं उसको कहीं ना कहीं जो है उस मार्केट उस जो पॉलिसीज है उसको कहीं ना कहीं जो है मीट नहीं कर पा रही है। सो कंपनीज के announce a voluntary recall. So देखना ये इंटरेस्टिंग होगा कि क्या कंपनी यहाँ पे पॉजिटिव एक्शन लेती है against this against this fear fear of जो रूमर जो चल रहे हैं मार्केट में। और साथ ही अगर इसके चार्ट की अगर हम बात करें तो ये जो है आप जानते हो कि यहाँ पर रिसेंटली जो है एक ओला इलेक्ट्रिक का जो है यहाँ पर आईपीओ आया और यहाँ से जो है मार्केट ने जो है काफ़ी जो है अपसाइड होने के बाद जो है यहाँ पर काफ़ी सारा जो है करेक्शन यहाँ पर शो कर दिया है। और जिस तरीके के यहाँ पे कैंडल बन रही है वो एक बुलिश पियर्सिंग कैंडल यहाँ पर बन रही है, जो कि गैप डाउन ओपनिंग हुई है और गैप डाउन के साथ जो है इसकी क्लोजिंग हुई है लगभग प्रीवियस कैंडल के फिफ्टी फिफ्टी परसेंट के ऊपर ही यहाँ पर इसने क्लोजिंग दी है। तो देयर इज़ हाई पॉसिबिलिटी कि यहाँ से जो है मार्केट में अगर फर्दर अपसाइड होती है तो स्टॉक में definitely there is a high possibility कि यहाँ से अपसाइड आप देख सकते हो। लेकिन साथ ही जिस तरीके से नेगेटिव न्यूज़ आई है और ये नेगेटिव न्यूज़ किस तरीके से जो है ओला इलेक्ट्रिक के स्टॉक को इम्पैक्ट करती है, देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगा। अगर मार्केट में अगर फर्दर गिरावट हुई तो ये स्टॉक आपको 75 के लेवल तक आते हुए दिखाई दे सकता है, जो कि इसका इनिशियली जो है यहाँ पर सबसे लोवेस्ट पॉइंट है, जहाँ से जो है ये ओला इलेक्ट्रिक का जो आईपीओ लॉन्च होकर यहाँ पर इसकी ओपन प्राइस पे ये आया था। सो देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगा कि क्या ओला इलेक्ट्रिक जो है फिर से जो है 75 के लेवल पर आ रहा है और अगर यहाँ से अगर फर्दर अगर नीचे गिरता है देन इस स्टॉक में भयंकर गिरावट आपको एक्सपेक्ट करना चाहिए। बट मुझे ऐसा लग रहा है कि इस स्टॉक में इससे ज़्यादा गिरावट आना जो है थोड़ा सा मुश्किल है। बट समवेयर अगर ये यहाँ से अगर 75 के लेवल पर भी आपको मिलता है तो डिप्स पे आप इसको जो है बाय कर सकते हैं। साथ ही जो है टोरेंट पावर में भी जो है यहाँ पर जो है काफ़ी अच्छी न्यूज़ है। तो यहाँ पे जो है इन्हें जो है कुछ अवार्ड मिला है और ये अवार्ड जो मिला है एम एस सी डी सी एल से मिला है, जो कि 2000 मेगावाट जो है एनर्जी स्टोरेज कैपेसिटी के लिए मिला है। साथ ही जो है इनको एक सेल के जो है कुछ ऑर्डर्स भी मिले हैं, जिसकी जो वैल्यू है लगभग 1680 करोड़ के समथिंग है। सो जिस तरीके से स्टॉक का परफॉर्मेंस रहा है तो अगर आप देखोगे तो यहाँ पर जो है बम्पर जो है अभी तक जो है रिटर्न इस स्टॉक ने बना के दिए हैं। और ये जो स्टॉक है अगर मैं इसको मल्टी बैगर स्टॉक भी कहूँ तो यहाँ पर जो है अतिशयोक्ति नहीं होगी। और जिस तरीके से स्टॉक में जो है अपसाइड जो है फर्दर दिख रही है, उस हिसाब से जो है स्टॉक में जो है अभी तक अगर देखा जाए तो जो भी यहाँ पर तेज़ी होनी थी वो अभी फैक्टर इन हो चुकी है। समवेयर अगर ये स्टॉक जो है अगर आपको 1637 पर अगर आते हुए दिखाई देता है तो यहाँ पर आप जो है एक फ्रेश आपकी बाइंग की अपॉर्चुनिटी बना सकते हैं। लेकिन जिस तरीके से मार्केट में न्यूज़ है देन डेफिनेटली ये स्टॉक में जो है कल के दिन जो है माइल्ड से आप जो है पॉजिटिवली यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सो होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है so please like this video, also subscribe my channel for getting the more update. अगर आपका कुछ इसमें क्वेश्चन है तो ज़रूर आपके जो है कमेंट बॉक्स में भी आप दे सकते हैं। साथ ही इसमें जो है आपको अगर नोटिफिकेशन चाहिए तो ज़रूर जो है बेल आइकन भी जो है साथ में प्रेस करिए। और बिल्कुल जस्ट रिक्वेस्ट टू यू कि share this video to your friend and colleagues as well to uh, if if they are uh, willing to get the information related to stock market. So thank you, bye bye.